मुझे ये नया जीवन सिर्फ कुछ चर्सिंग का सर्वनाश करने के लिए मिला है और इस रास्ते पे सिर्फ तम दोनों मेरी मदद कर सकते हो तुम ही वो दो हो जो एक औरत की कमजोर बाहों को मर्द की ताकत पर बाजियों का सहारा दे सकते हो बस यही कुद्रत है यही मा का वर्तान बोलो करोगे ना मेरी मदद जूट जूट बोल रही है तू मैं कोई जूट भी कह रही जूट बोल रही है तू जूट बोल रही है हर बार एक नया जूट बोलती है और जब इसका जूट पाना जाता है तो एक और जूट बोलती है एक और मंगरचकानी सुनाती है ये ये तो एक नागिन है नागिन चो दिलों को डशती है होश रहा ले जाती है, जाहर बहला जाती है और फिर नए शिकार के तलाश में निकलती है इसकी हर अदा फरेव है हर बाट जूट है उसकी किशान शंकर तू सच गया था था मेरे यार औरत बेववा होती है बेववा होती है औरत किशान मुझसे खेल रही थी मेरे दिल से जिर्फ केल रही थी तू किशान मेरे यार तू हमेशा चाहता था न कि मैं इसे दूर रहूँ मुझे दूर ले चल मेरे यार मुझे इसे बहुत दूर ले चल चल यार नहीं किशन नहीं ये इस बार जूट नहीं कह रहे क्या ये तो कह रहा है शंकर मैं कह रहा हू ये पहली बार सच कह रही है किशन आज इसकी दुबा नहीं इसका दिल बोल रहा है बहुत अतियाचार हुआ है ना तेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है ना लेकिन एक बात कहूँ ये संसार भगवान ने रचा है अगर वो एक रास्ता बंद कर देता है तो नजाने कितने रास्ते खोल देता है उसने तुझे जो रास्ता दिया है उस रास्ते पर हम चलेगा तुम्हारी मदद हम करेगे तुम्हें तुम्हारी मंसिल सक हम पहुचाएं ये रुपा ये तुछा कह रहा है च्या कह रहा है तुछंकर तुभी इसकी बातों में आगया हरे यह डोंगी है डोंगी जूर बोलती है यह नहीं किशन यह सच कह रही है और हमारा कर्म यही बनता है कि हम इसकी मदद करें हमें इसके साथ जाना होगा किशन यह क्या बखबास करना है तू मैं इसके कोई मदद नहीं करूँगा कई नहीं जाओगा मैं इसके साथ अगर तू नहीं जाएगा तो मैं जाओँगा वह रे औरत एक ने पहचान लिया तो दूसरे को भास लिया किशन क्या बक्रा है तू जो औरत की इफाज़त करता है वो सिर्फ पती आशिक नहीं होता मर्द का एक और रुप भी होता है जिसे भाई कहता है आज से मैं तुम्हारा भाई हो रुपा तुम्हारी इफाज़त मैं करूगा